आज मैं बहुत ही सीरिस टॉपिक को बात करना चाहर beyond तुम से मुझे लगता कि किसी यूटूबर ने इस टॉपिक और कवर किया होगा बटुम लोग को यह जानना बहुत ज़र रही है अगर तुम Bumble यूज करते हो यह तूम करना चाह रहे हो तो मैं चाहता हूँ कि तुम इस वीडियो को इवा पूरा देखो क्योंकि वहाँ पर कुछ ऐसा हो रहा है ना जो कि तुम्हारी mental health को खराब कर रहा है अब वो क्या है इसको बताने से पहले मैं पहले खुद का अपना experience बताऊंगो तुम लोग को मैंने जस तीन मही ने पहले Bumble को डाउनलोड किया था and I really got lots of responses I mean मेरे को अच्छे खासे matches आये वहाँ पर मैं अच्छे खासे dates पे गया लड़कियों के साथ और मेरे को अच्छे खासे friends भी बने वहाँ पर सब कुछ सही चल रहा था मेरा Bumble पर जब भी मेरे को कोई matches आते थे या कोई match आता था तो मैं उस लड़की से बात करता था और मेरी न vibe match हो जाती थी उसके साथ लाइक मेरे को लगता था कि या रही ये तो वही लड़की जो मेरे को चाहिए थी मेरी दो-तीन दिन अच्छे खासी बाते होती थी उसके साथ लेकिन इस Bumble तुमको पता होना चीए यहाँ पर तुम्हारे पास और भी ज़्यादा matches होते है बहुत भी ज़्यादा matches आते है और यही होता था मेरे साथ अगर मैं आज जिस लड़की के साथ बात करता था कल में पस और ज़्यादा matches आ जाते थे 5-6 matches आ जाते थे तो मैं क्या करता था फिर उस लड़की को छोड़के मैं दूसरी लड़की उसे बात करने चालू कर जाता था क्योंकि हर match के साथ मेरी expectations जो थी बढ़ते जा रही थी बार-बार मैं और भी अच्छी लड़की को ढूंडता जा रहा था बंबल पे जिसकी वज़से क्या होता था जो कि last लड़की थी जिस ते मेरी vibe match हो गए थी जिसको जिसको देखके मेरे को लगता था कि या रही यह तो वही लड़की है जो कि मेरे को चाहिए थी उसके साथ मेरी बाते बंद हो जाती थी और kind of तुम कह सकते हो मैं उसे ghost करना चालू कर देता था and I swear ghost होना इस दुनिया के सबसे गंदी feeling होती है अब तुम सोच रहे होगे कि यार यह तो अच्छी बात है ना कि तुम्हारे पास बहुत सारे options है and बुरा तो उस लड़की को लगा तो तुम्हारी क्यों mental health खरा होई now think about in this way कि तुम भी bumble पे हो and तुमने भी तुम bumble चला रहे हो and तुमें कोई लड़की बहुत पसंद आती है and तुम उसको right swipe कर देते हो अब तुम जब सोच के देखो कि as a लड़का मेरे पास आगे इतनी ज़्यादा matches आ रही है तो उस लड़की के पास कितने सारे responses होंगे कितने ज़्यादा matches होंगे bumble पे लड़कियों के पास बहुत सारे options होते है अब चलो मान लेते हैं कि तुम्हारी उस लड़की से बात होना भी चालू हो जाती है तुम दो-ती दिन बात करते हो और तुमें वही feeling आए लगती है कि अरे यह तो वही लड़की है जो मेरे को चाहिए थी अब जब सोच के देखो कि अचानक से वह लड़की तुम्हें reply देना बंद कर दे तुमने जितने भी emotions जोड़े थे उसके साथ तुमने जितने भी dreams बनाये थे वो सब खतम हो जाते है और ये चीज बंबल पर daily होती है और सब के साथ होती है बंबल ये feeling देने में तुम्हें कोई भी कसर नहीं छोड़ेगा तुम्हें daily ये feel होगा क्योंकि वो बंबल है अब देखो यहाँ पर ना लड़कों की गलती है ना लड़कों की गलती है हमारी human brainी इस तरीके से बना होए ना कि जहाँ पर हम options देखते हैं ना हम वहाँ पर explore करने कुशिश करते हैं और हम एक option से दूसरो option पर jump होते जाते हैं क्योंकि बंबल पर आधि लोग तुम्हें घोस्ट करेंगे तुम आधि लोग को घोस्ट करोगे और यह सिल सिल आ चलता रहता है और डेली चलता रहता है इस चीज ने न मेरे को इतना ज़्यादा mentally थका दिया था कि यार यह सही नहीं है और this is the reason कि मैंने बंबल को कुछ दिनों बाद डिलीट कर दिया ऐस परसनल अलगे मेरे से पूछा जाए तो मैं रियल लाइफ अप्रोची में बहुत ज़्यादा बिलीब करता हूँ मैं तो यही सोचता हूँ कि अगर तुम अपस confidence है ना तो तुम रियल लाइफ में किसी लर्की को जाकर अप्रोच करो और इसको डेट करो क्योंकि यह जो bumble and tinder है ना वो कहीं न कहीं सही बता हूँ तो it's a fake life देखो मैं bumble and tinder को खराब नहीं कहा रहा हूँ इन dating apps को खराब नहीं कहा रहा हूँ कि यह बहुत जादा खराब है अगर तुम fuckboy personality वाले रखने वाले बंदे हो या फिर तुम लोग को hookups चाहिए बस तो तुम जाओ इस apps पे तुम्हें भर के मिलेगा यह सब बट अगर तुम relationship ढूंड रहे हो ना इन apps पे तो तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो मेरे भाई क्योंकि इन apps पे तुम्हें नहीं मिलने वाला यह सब चीज मैं तुम्हें सचाही बता दूँ अभी के अभी और मैं तुम्हें कोड़ी बता देता हूं मैंने एक चीज़ नोटिस किया है इस bumble और टिंडर एप पे इवन मैं अपने फ्रेंड्स के साथ भी नोटिस किया कि जन लड़कियों के साथ हम लोग डेट करते हैं फर्स टाम वह हमारा लास्ट टाम भी होता है क्योंकि सैकिंड डेट तक जाना बहुत ही मिश्किल होता है वो लड़कियां दूसरी डेट पे चली जगई होती है क्योंकि कोई भी रुकता है नहीं है उनको भी एक्स्प्लोर करना होता है हो जाद हो अप्शन तो यह देखो तुमने इस वीडियो को देख लिया है और तुम अभी भी सोच रहे हो कि तुम बंबल एंड टिंडर पर जाना चाह रहे हो तो तुम जाओ कोई प्रॉब्लम नहीं है इवन अगर तुम कहोगे तो मैं इस पर एक वीडियो भी बना दूँगा कि किस तरीके से मैंने बंबल का जो अपना काउंट से वह सैट अप किया था और किस तरीके से मेरे को इतने सारे मैचीज आए थे तो अगर तुम लोग को चाहिए तो तु को यही था मेरे वीडियो को मोटे मैं चाहता था कि जो डाक तुरूत है वो तुम लोग के सामने लेक्तिया हूं क्योंकि यह काई नकी जो डेटिंग एप से तुमारे मेंटल हेल्थ के साथ खेल रही है और मेंटल हेल्थ के उपर वैसे भी बहुत कम लोग बाते करते हैं मै मैं तुम्हें नेक्स वीडियो पे मिलता हूं अपने नेक्समेंस इप्रोमेंट वीडियो पे उपर क्योंकि मैं ऐसे वीडियो तो तो यूनोव वाट यह अव्ट वाट व्टू दू जा सब्सक्राइब इस चैनल तब तक टेक केर